है दस्तो मैं हूँ शुबोंक और आप देखरों टेक्निकल एपिसर प्रोईट्यूब चैनल तो दस्तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे CAC के कुछ निव अपडेट के बारे में तो CAC के तरफ से कुछ अपडेट आया है तो क्या है अपडेट तो सब कुछ हम इस वीडियो में डिटेल्स में जानेंगे तो इस वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर रच तक जरूर देखिएगा तो चलिए फैंट्स वीडियो को शुरू करते है तो वीडियो को शुरू करने से वेले फैंट्स आगर आपने पहले बार मेरी चैनल पर आया है और आभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए and side में जब बेल आएगान है उसको भी on कार दीजिए तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करता है तो फ्रेंड्स अब देख साकते हूं मैं यहाँ भी CAC का जो official website है यहाँ पर आ चुका हूं तो यहाँ पर क्या बोला गया है फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर बोला गया है आपको इमीडियेटली जो पुलिस वेरिफिकेशन रिपोर्ट है जमा करना होगा CAC की साइड पे अगर आप नहीं कराते हो तो आपका जो CAC ID उसको बहुत जल्द डिजेबल कर दिया जाएगा और यह आपके लिए लास्ट ऑपर्चोनिटी है अगर आपने अभी तक पुलिस वेरिफिकेशन जो सर्टिफिकेट है प्रोभाइड नहीं किया है तो बैंक मित्र पोर्टाल पे जाईए और पुलिस वेरिफिकेशन रिपोर्ट अपडेट कर दिजिए और आपका जो डिएम है उनसे भी कॉंटक्ट कीजिए और उनको भी एक कॉपी फॉरवर्ट कीजिए जो लेटेस्ट अपडेट सीसी के तरफ से आया है वो डिजीपे के उपर आया है तो फेंड्स आप जानते हो रिसेंटली डिजीपे का जो सौप्टर है उसको अपडेट किया गया है और किया किया नया चेंजेस आया है उस सौप्टर में तो मैं आभी आपको बताता हूँ तो फ्रेंड्स आप देखिए आपार मैंने एक पिच्चार ओपेन करके राखा है देखिए डिजीपे ए न्यू वे टु डिजिटल बैंकिंग यहापर आप कि होगे डिजीपे के मध्धम से तो डिजीपे एक बहुत ही आच्छा सौप्टर है तो बहुत दिन से डिजीपे चल रहा है CST के अंडर तो डिजीपे के मध्धम से आप किसी भी बैंक का पैसा उइज्डो कर सकते हो डिपोजिट कर सकते हो फार्न ट्रांसफर कर सकते हो तो अभी फिलाल DGP में 5 service activated है, 5 service देखिए cash deposit है, तो DGP में भी cash deposit का option अभी आच चुका है, उसके बाद देखिए Iris transaction, जो Iris transaction है इस नया बेलम सप्टर में enabled नहीं था, तो उसको भी अभी enable कर दिया गया है, उसके बाद देखिए DMT, domestic money transfer, आप किसी भी customer को domestic money transfer कर सकते हो तो domestic money transfer करने में यहाँ पर कुछ charges लागता है जो आप customer से ले सकते हो उसके बाद देखिए चौथे नमबर पर है माइक्रो ATM तो माइक्रो ATM बाई करने के बाद आपके जो डीजी पे है उसके साथ माइक्रो ATM को link कर दिया जाएगा और पोस्टल के थूँ आपको ATM भेज दिया जाएगा आपके address पे ATM receive होते ही आप किसी भी card transaction है आपा start कर सकते हो आराम से आप एक बार में 10 अजड तक cash withdrawal कर सकते हो चाए कोई भी बैंक का ATM हो तो मैंने खुद try करके देखा है इसका जो ATM का service है बहुती fast काम करता है और यहाँ पर commission भी अच्छा मिलता है उसके बाद देखिए wallet top up तो wallet top up किया है friends आगर आप digital share पोटल में recharge करना चाते हो तो आपको gateway के थूँ आड करना पड़ता है तो CSC ने किया किया DGP के थूँ यहाँ पर एक option दे दिया wallet top up तो मानली जे आपको 500 रुपिस आपके digital share पोटल में add करना है लेकिन आपके DGP wallet में 500 रुपिस है तो आप क्या कर सकते हो DGP को login करो उसके बाद wallet top up पे किलिक करो 500 रुपिस हो आपका एंट्री करो आपका finger friend लगाओ एक सेकेंड के अंदर without transaction fail आपका wallet top up हो जाएगा आपके digital share पोटल में add हो जाएगा balance यह जो service है बहुती fast काम करता है और यहाँ पर transaction fail नहीं होता है तो देखिए fence यहाँ पर DGP एक new look के साथ यहाँ पर launch किया गया है उसके बाद देखिए fence cash deposit service तो फिलल के चाहेगा तो यहाँ पर देखिए bank live on aps cash deposit service DGP तो कौन सा bank का यहाँ पर आप कर सकते हो देखिए यहाँ पर एक list दिया गया है आप यहाँ पर वीडियो को pause करके list चेक कर सकते हो पहले नमबर पर देखिए Seattle payments bank है NSDL payment bank है उसके बाद देखिए इंडियार post payments bank है उसके बाद देखिए पांजाब और साहीद bank है City union bank है Fino payment bank है Federal bank है और बहुत सारे जो bank है उसका cash deposit live कर दिया गया है DGP के अंडर जो भी bank इस list में नहीं है बहुत जल्द add हो जाएगा उसके उपार अभी काम चल रहा है तो आभी आप DGP दो माध्धम से उस कर सकते हो एक तो है Windows system पे और दूसरा है Android system में अगर आपके पास दोन कर सकते हो एंड़ीजीपे का जो कमिशन है दूसरे किसी भी EPS company से जादा है तो यहाँ आप आप साथ आजर से दस आजर के बीस में किसी भी customer का पैसा उइद्रो करोगे तो आपको यहाँ पार गारा रूपीस का कमिशन मिलेगा जो कोई भी EPS company आपको provide नहीं करेगा BC का transaction देखोगे फ्रेंट जो CSP होता है मनली जे State Bank of India का CSP है ओगर किसी customer का 10,000 रूपीस उइद्रो करेगा तो उसको कितना पैसा मिलेगा उसको मिलेगा 9 रूपीस ओफास transaction की बात कर रहे हो फ्रेंट्स में डिजीपे का आप उस कर सकते हो और अराम से काम कर सकते हो तो डिजीपे को डाउनलोड कहास से करना है तो उसके लिए देखे फेंट्स आपको यहाँ पर आज आना होगा CSC की official website पे और यहाँ पर आने के बाद देखेंट्स यहाँ पर service के अंडर आपको option मिलेगा डिजीप तो जैसे आप डिजीपे पे क्लिक करोगे देखें डिजीपे का जो official website है यहाँ पर आपको redirect कर देगा तो यहाँ से आप Windows version के लिए भी डिजीपे को डाउनलोड कर सकते हो Android system के लिए भी डाउनलोड कर सकते हो तो मैं दोनों जगा पर यूज़ करता हूँ तो डिजीपे ब जादा मिलता है तो आप यह service यूज़ कर सकते हो तो देखिए फेंस आपड़ डाउनलोड डिजीपे के उपर आपको क्लिक करना पड़ेगा तो जैसे आप क्लिक करोगे देखिए फेंस डिजीपे 6.7 for Windows new करके है और डिजीपे 6.9 for Android के लिए है तो देखिए Android के लिए जो भार्षो ने बहुती increase हो चुका है और Windows में भी काम चल रहा है और भी update डिजीपे में आएगा अगर डिजीपे में कुछ प्रॉब्लेम आपको मिलता है देखिए आप एक help line number भी दिया गया है यहाँ पर आप contact कर सकते हो otherwise देखिए डिजीपे add that csc.gov.in पर आप email भी कर सकते हो तो और भी आगर आपको कुछ support चाहिए तो देखिए आप एक support का option है यहाँ से अब ticket raise कर सकते हो देखिए अभी बहुत सरा update आ रहा है आगर आपके पास csc.id नहीं है तो किस तरह से लेना है उसका भी वीडियो मेरे channel पे है आप description box में या i button पे देख सकते हो तो वीडियो आपको description में मिल जाएगा तो csc में धीरे-धीरे सभी government का जो service है launch हो रहा है तो एक टाइम ऐसा आएगा तो government का जो service है csc प्रोवाइड करेगा और csc एक बहुत बढ़िया network है तो इसलिए government को भी पाता है अगर कोई service अच्छे से delivery करना है गाओ में तो csc को जरू थे ucl center लेना चाते हो तो आपके पास एक bank bc होना चाहिए तो csc आपको free में bank bc भी provide करेगा आगर आप एक बार bank bc बन जाते हो तो आराम से आप ucl center के लिए application कर सकते हो तो ucl center के लिए application आप कहा से कर सकते हो तो उसके लिए friends आपको यहाँ पर जाना पड़ेगा esheba.ccloud.in slash ucl तो इस link पे जैसे आप click करोगे friends आपके समने ucl application का form open हो जाएगा तो यहाँ पाद देखिए digital sheba connect है तो इस digital sheba के थुरू connect करने के बाद आपको एक form देखने को मिलेगा उस form को feel करने के बाद आपका state team से आपको contact किया जाएगा और आपका जो ucl service है उसको activated कर दिया जा service है आप किसी भी customer को अधार correction कर सकते हो और यहाँ से अच्छी कासी earning भी होता है तो overall अगर आपके पास CSC है तो आप 200 सो भी जादा service customer को deliver कर सकते हो तो friends आपके पास CSC ID है या नहीं है comment box में आप जरूर बताईएगा आगर अपनी CSC के लिए application किया है तो भी comment करके मुझे ब update आपको share करना था एर वीडियो कैसा लागा है comment करके जुरूर बताईएगा अगर अच्छा लागा है तो इस वीडियो को like किजे share किजे और अभी तक मेरी चैनल को subscribe नहीं किया है तो please मेरी चैनल को भी subscribe कर लिजिए तो friends में last में आपको बोलना चाहूंगा अगर आपने मेर टेलिग्रम चैनल पे जॉइन नहीं हुआ है तो तुरूंत मेरी टेलिग्रम चैनल पे जॉइन हो जाई है तो टेलिग्रम पे मैं सबसे पहले आपडेट प्रोभाइड करता हूँ